अगर आप पूरी तरह से ऑर्गेनिक फल और सब्जियाँ पाना चाहते हैं तो एक्वापोनिक खेती बड़े काम की चीज़ है। अगर आप इस तकनीक से खेती करते हैं तो पानी की करीब पचानवे फीसदी बचत होगी। आज हम बात करेंगे aquaponics farming, जिसमें दोनों को ही जोड़ा गया है। यह दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला है एक्वाकल्चर, जिसके तहत मछली पालन होता है, और दूसरा है हाइड्रोपोनिक, जिसमें पानी पर खेती होती है। इसके तहत एक टैंक में मछली पालन किया जाता है और दूसरी तरफ पानी पर हाइड्रोपोनिक खेती का सिस्टम बनाया जाता है। टैंक में मछलियाँ फीड खाने के बाद करीब सत्तर फीसदी तक मल निकालती हैं, जिसमें अमोनिया होता है। अगर ये टैंक में ही पड़ा रहे तो मछलियों के लिए जानलेवा साबित हो सकता है। मछलियों के टैंक के उस अमोनिया वाले पानी को हाइड्रोपोनिक खेती के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जब ये पानी पौधों की जड़ों तक पहुंचता है तो वहाँ पर जड़ों में मौजूद बैक्टीरिया इसे नाइट्रोजन में तोड़ देते हैं, जो पौधों के विकास के लिए बहुत ही अहम होता है। इसके बाद पानी को फिर से प्योरीफाई किया जाता है और दोबारा मछलियों के टैंक में डाला जाता है। इस तरह एक ही पानी बार बार इस्तेमाल होता रहता है, पानी की बचत होती है। कई लोग तो नीचे टैंक में मछली और उसी के ऊपर सब्जियां भी उगाते हैं, हालांकि उसमें पानी को कुछ कुछ दिनों पर बदलने की जरूरत होती है। वैसे तो आप एक्वापोनिक फार्म में छोटे स्तर पर भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें लागत का अनुपात अधिक रहेगा। अगर आप एक एकड़ ज़मीन पर aquaponics farming करते हैं तो आपको करीब दो पॉइंट पाँच से तीन करोड़ रुपए का खर्चा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने में लग जाएगा। अगर आपके यहाँ चौबीस घंटे बिजली की व्यवस्था है तो आपकी लागत करीब तीस फीसदी तक कम हो जाएगी। एक एकड़ में एक्वापोनिक खेती के लिए रोजाना करीब छह सौ यूनिट बिजली की जरूरत होती है। अब बात आती है मुनाफे की। एक्वापोनिक खेती में मुनाफा तभी होगा जब आप हाई क्वालिटी वाली चीज़ें लगाएंगे। वहीं एक्वापोनिक खेती से हुई पैदावार पूरी तरह ऑर्गेनिक होती है, तो इसके लिए आपको सामान्य की तुलना में दो से तीन गुनी कीमत मिल सकती है। ध्यान रहे कि इस तरह की खेती में आपका सारा प्रोडक्ट बिकना जरूरी है, वरना आपको भारी नुकसान हो सकता है। ऐसे में अपना प्रोडक्ट उगाने से पहले उसे बेचने की तैयारी कर लें। ऑर्गेनिक प्रोडक्ट पर अच्छे दाम पाने के लिए आप बड़े-बड़े रिटेल स्टोर, रेस्टोरेंट और फाइव स्टार होटलों से कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। इस खेती का सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि इसमें लगभग पचानवे फीसदी पानी की बचत होती है। एक्वापोनिक खेती में मछलियों के मल से पौधों को न्यूट्रिशन मिलता है। इसमें कोई भी केमिकल इस्तेमाल नहीं होता। ऐसे में इस तकनीक से उगाई गई सब्जियां या सलाद पूरी तरह से ऑर्गेनिक यानी रसायन रहित होते हैं। जहां पानी की कमी है या ज़मीन रेतीली, बर्फीली या लवणीय है, वहां पर यह खेती की जा सकती है। इसमें पानी की तरह सिर्फ एक लेयर की खेती नहीं होती है, बल्कि कई स्तरों पर खेती की जा सकती है। ज़मीन पर कोई भी खेती की जा सकती है, लेकिन aquaponics farming में आपको अलग-अलग तरह की खेती के लिए अलग-अलग इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना होता है। ऐसे में पहले ये देख लें कि जो खेती आप करने की सोच रहे हैं उसकी डिमांड कितनी है। आपको पाली हुई मछलियाँ, बैक्टीरिया और पौधों की अच्छी जानकारी होनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं है तो बहुत से कंसल्टेंट भी ये काम करते हैं, आप उनकी मदद ले सकते हैं। इसमें तापमान को सत्रह से चौंतीस डिग्री तक कंट्रोल करना होता है, वरना पौधों को दिक्कत हो सकती है। एक्वापोनिक खेती से शुरुआती लागत बहुत अधिक आती है। ऐसे में किसी दुर्घटना आदि की वजह से नुकसान बहुत अधिक हो सकता है। जमीन पर हुई खेती में नुकसान कम और सीमित होता है।